हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. मेरा नाम है Abdul और आज की इस वीडियो में हम दो notification एक साथ डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखना, सारी चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगा। eligibility criteria, क्वालिफिकेशन, कौन सी कौन सी इंस्टीट्यूट में वैकेंसी आई है, क्या आई है, सारी चीजें हम देखेंगे। और अगर आप पहली बार चैनल पर आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको career guidance and job updates के रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने के साथ वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, टारगेट रखते हैं 4000 लाइक्स, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना अगर आपको लगता है कि कोई दोस्त अप्लाई करेगा और सिलेक्शन हो जाएगा। यहाँ पे दो notification डिस्कस करूंगा, जिसमें सबसे पहला आप सबके काम आएगा ऐसा notification, और उसके बाद वाला जो notification है वो सिर्फ और सिर्फ एसटी रिजर्व कैंडिडेट के लिए है, तो उसके लिए अलग से वीडियो नहीं बनाऊंगा और आप में से पहला notification देख के वीडियो छोड़ सकते हो ताकि आपका भी टाइम ज्यादा वेस्ट ना हो, और ये मैं बिल्कुल भी नहीं चाहूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहली अपडेट जो है Indian Institute of Space Science and Technology की तरफ से, जहां पे रिसर्च फेलो की वैकेंसी है। बहुत सारी वैकेंसीज है, एक्सपीरियंस वाली है तो वो डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन सबसे पहले डायरेक्टली फ्रेशर की वैकेंसी डिस्कस करते हैं, जिसमें B B.Tech M E M Tech अगर आपने कोई भी ब्रांच से किया है आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने गेट या C S I R U G C जैसी एग्जाम को क्रैक किया है तो अच्छी बात है, नहीं किया है तो भी चलेगा, अप्लाई कर सकते हो। और हाँ, यहाँ पे अगर एक और वैकेंसी जिसके बारे में बता दो, अगर आप में से किसी ने एम ई एम टेक किया है या कर रहे हो, फाइनल ईयर में हो, तो आप J R F zero one two thousand twenty one ये वाली वैकेंसी में भी अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि उन्होंने उन एम ई एम टेक के फाइनल ईयर वालों को अलाउ किया हुआ है। अब बाकी तो डिस्कस नहीं करेंगे, यहाँ पे फीस बिल्कुल भी नहीं है। और ये जो J R F zero two two thousand twenty one जो आपके काम की वैकेंसी है उसके अंदर मंथली स्टाइपेंड या सैलरी का वो है 30,000, जो कि काफी अच्छा है। अगर मैं इसके लोकेशन के बारे में भी आपको बताऊं तो लोकेशन जो रहेगा वो केरला रहेगा। और यहाँ पे इन्होंने बता दिया है कि भाई zero one two thousand twenty one J R F, वो एम ई एम टेक का मैंने बताया था ना, उसके अंदर thirty one thousand plus H R M मिलेगा, ठीक है। बाकी तो एस आर एफ वाली वैकेंसी है तो उसमें तो बहुत ज़्यादा, उसमें थोड़ा बढ़ जाता है स्टाइपेंड, इतना भी नहीं, लेकिन हाँ यहाँ पे आप अगर सिलेक्ट होते हो तो 30,000 मिल जाएगा। मेरा सजेशन रहेगा गेट वगैरह क्रैक किया हुआ है तो भाई अप्लाई कर दो, चांसेस है सिलेक्शन होने के। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई करने की प्रोसेस देखो, फीस कोई भी नहीं है अप्लाई करने की, बिल्कुल फ्री है एप्लीकेशन। यहाँ पे आपको यहाँ पे जो है कितने टाइम तक रखा जाएगा वो है 1 ईयर, ये इन्होंने बता दिया। एस आर एफ की वैकेंसी हो या जे आर एफ की वैकेंसी हो, एक साल के लिए आपको रखेंगे, मतलब यहाँ पे जूनियर रिसर्च फेलोशिप है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो भाई इन्होंने रिटन टेस्ट इंटरव्यू कहा है, मोस्ट प्रोबेबली इंटरव्यू लेंगे, रिटन टेस्ट नहीं कंडक्ट करते। जे आर एफ में डायरेक्टली सिलेक्शन हो जाता है, क्योंकि ऑलरेडी आप गेट जैसी एग्जाम या C S I R, U G C NET जैसी एग्जाम को दे के आए हो, सो डायरेक्टली आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, नॉलेज के बेसिस पे आपको सिलेक्ट किया जाएगा, ये इन्होंने बता दिया है। और आपको यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है, तो इसकी लास्ट डेट 12 अप्रैल 2021 है, शाम के 5 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हो। कुछ भेजने की जरूरत नहीं, ऑनलाइन इनकी वेबसाइट पे I I S T dot A C dot in इनकी वेबसाइट पे जाना है और वहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर देना है, कोई ऑफलाइन प्रोसेस है ही नहीं। हाँ, अगर उनका, उनकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स आएगा तो आपके मेल आईडी पे आ जाएगा। बहुत सारे फॉर्म फिलअप कर रहे हैं लेकिन गलतियां कर देते हैं, जैसे टेक महिंद्रा में गलतियां की है, मुझे मैसेजेस आ रहे हैं। देखो यार, आप गलती करोगे तो वहां पे क्लियरली लिखा था कि आप चेंज नहीं कर सकते हो बाद में, तो गलती मत करो। एक बार फॉर्म भरना है लेकिन संभाल के भरो, कोई गलती ना हो आपकी डिटेल्स फिलअप करने में। तो ये था पहला notification. अब अगर आप बी बीटेक माइनिंग से हो और एसटी कैटेगरी से हो तब आप वीडियो को आगे देखिए, वरना आप वीडियो छोड़ सकते हो। बस एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करना और अपने माइनिंग वाले दोस्त को बता देना। मैं आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूं। अब बढ़ते हैं सेकंड notification की तरफ। नाउ यहाँ पे जो है अपडेट है OMECL, Odisha Mineral Exploration Corporation Limited. ये जो है उड़ीसा की है, लेकिन ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। दिक्कत यही है कि ये notification जो है वो एक्सपीरियंस वालों के लिए एक वैकेंसी है जिसमें एक्सपीरियंस नील लिखा हुआ है, वो है यहाँ पे manager की वैकेंसी माइनिंग वालों के लिए। तो ये जो वैकेंसी है वो माइनिंग वालों के लिए, ठीक है, ST category plus mining. So यार अगर आप और कोई ब्रांच से देख रहे हो तो आप यहाँ से वीडियो छोड़ सकते हो, माइनिंग वालों के लिए अच्छा मौका है, वो भी एसटी कैटेगरी। चांसेस है सिलेक्शन के, लेकिन थोड़ा बहुत कंपटीशन रहेगा। आपको यहाँ पे OMECL के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके यहाँ पे इनका एप्लीकेशन फॉर्मेट डाउनलोड करना होगा और उसको यहाँ पे आपकी जो बाकी चीज़ें, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी, सर्टिफिकेट, आपका एसटी का सर्टिफिकेट, टेस्टिमोनियल्स, वो सारी चीज़ें आपको भेजनी रहेगी और बाई स्पीड पोस्ट और कुरियर भेजना रहेगा। एक अच्छी बात यह कि यहाँ पे भी एप्लीकेशन फीस नहीं है। वैसे अगर हम देखें तो ये जो है ई टू ग्रेड की पोस्ट है जिसमें एसटी के लिए वैकेंसी है। सैलरी की अगर मैं बात करूँ sixty seven thousand seven hundred इसकी सैलरी है, इनिशियल बेसिक पे रहेगा, अलाउंस और ये सारी चीजें अलग से। और एक्सपीरियंस में इन्होंने नील लिखा है, मतलब कि इन्होंने डिजायरेबल में भी एक्सपीरियंस नहीं लिखा हुआ है। यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट डिस्प्ले कर देता हूँ, डिजायरेबल में नहीं है। सो विथ और without second class MMC certificate, MMCC certificate. Now MMCC ये क्या है ये मुझे नहीं पता है, कोशिश करूंगा रिसर्च करके मैं थोड़ा पता लगाऊं, लेकिन विथ एंड विदाउट है, मतलब नॉर्मल बी बीटेक माइनिंग किया है आप अप्लाई कर पाओगे। डिप्लोमा वालों को कुछ फर्स्ट क्लास एमएमसीसी मांगा हुआ है, I admit मुझे नहीं पता है तो मैं इसके बारे में रिसर्च करूंगा, लेकिन अभी आपको अगर जरूरत नहीं है बी बीटेक वालों को तो आप अप्लाई कर सकते हो। Sixty seven thousand seven hundred. Age limit में भी कोई टेंशन नहीं है, थर्टी टू ईयर्स की एज लिमिट है। नाउ यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें, अच्छा एक और बात, फीस यहाँ पे भी नहीं है, ठीक है, अप्लाई करने की। नाउ यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें ना, तो सिलेक्शन प्रोसेस में टोटल इन्होंने रखे हैं हंड्रेड मार्क्स, जिसके अंदर से दस मार्क्स एक्सपीरियंस के, दस हायर एजुकेशन, दस बेस कैरियर, पचास बेस कैरियर के, मतलब सेवेंटी मार्क्स आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे चले जाते हैं, थर्टी मार्क्स पर्सनल इंटरव्यू के रखे हैं। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि एक्सपीरियंस नील है तो दस मार्क्स एक्सपीरियंस के, तो इन केस अगर इस पोस्ट पे कोई एक्सपीरियंस वाला कैंडिडेट अप्लाई करता है तो मार्क्स उसको मिलेंगे। सो, अगर आपके टक्कर में कोई एक्सपीरियंस वाला कैंडिडेट आ जाता है तो उसकी प्रायोरिटी थोड़ी बढ़ जाएगी।
और पर्सनल इंटरव्यू आपके हाथ में रहेगा, 30 मार्क्स पर्सनल इंटरव्यू के इन्हें कहे हैं और यहाँ पे वन इज टू सेवन के हिसाब से आपको यहाँ पे बुलाया जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं सो आपको सारे ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स बताने होंगे पर्सनल इंटरव्यू के दौरान। यहाँ पे कोई टेस्ट नहीं हो रही है, सबसे अच्छी बात ये टेस्ट नहीं हो रही है। 67,700 ई टू ग्रेड की वैकेंसी और टेस्ट नहीं हो रही है, डायरेक्ट यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू इन्होंने रखा हुआ है, ये बहुत अच्छी बात है। नाउ अगर यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो, ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल 2021 से पहले यहाँ पे General Manager को भेजना रहेगा। OMECL के General Manager को डॉक्यूमेंट्स फॉर्म फिलअप करके सारी चीजें करके आपको भेजना रहेगा, सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज लगा के, और यहाँ पे ऑनलाइन कोई प्रोसेस नहीं है। सो, ये थी वैकेंसी एसटी वालों के लिए। अगर आपने अभी तक यहाँ तक वीडियो देखी है so thank you so much video देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और बेल आइकन नहीं प्रेस किया है तो यार सब्सक्राइब जरूर से कर देना और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना। इसी तरीके से जॉब अपडेट्स आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी हमेशा, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।